नमस्कार, आदाब, NewsClick में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बीजेपी के मंत्री, उनके नेता हाल फिलहाल में और जब से वो लोग जीत कर आए हैं तब से लगातार कुछ ना कुछ इस तरीके की बयानबाजी सार्वजनिक क्षेत्र में कर रहे हैं जिनसे उनका मखौल उड़ रहा है। चाहे वो महाभारत के समय में इंटरनेट की बात हो या नारद को गूगल से, नारद की तुलना गूगल से करने की बात हो। तो इसी मुद्दे पर हमारे साथ बात करने के लिए फिर से मौजूद है वरिष्ठ पत्रकार उर्मिलेश जी। उर्मिलेश जी, NewsClick में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत। तो बात इसी मुद्दे से शुरू करते हैं कि कितना गैर जिम्मेदाराना है एक सत्तारूढ़ पार्टी का, उसके नेताओं, उसके मंत्रियों का इस तरह के फजूल बयानबाजी करना, और कितना सरकार की जो एक क्रेडिबिलिटी है क्या रह जाती है कि अगर वो जनता में एक मजाक का पात्र बन रही है।
देखिए, ये बहुत सारे लोगों के लिए मजाक का विषय है कि नेता ऐसी बातें बोल रहे हैं। जैसे हमारे टेलीविज़न जो मेन स्ट्रीम जो चैनल हैं आजकल के, उन्होंने सुना है कि अपने न्यूज़ टीम को कहा है कि त्रिपुरा के चीफ मिनिस्टर साहब जहाँ भी जाएं उनके लिए कैमरा टीमें फॉलो करें उनको, बल्कि रिपोर्टर भी जाए, कैमरा टीम भी जाए और ज़रूरत पड़े तो ओबी वैन भी भेजिए। तो इतनी शिद्दत के साथ उनको महाराष्ट्र के सीएम से, मध्य प्रदेश के सीएम से या उत्तर प्रदेश के सीएम, बिहार के सीएम, जो बड़े राज्य हैं, बंगाल के सीएम, इन लोगों के बराबरी नहीं बल्कि कई बार इनसे ज़्यादा भी महत्व दो। ये हाल में मैंने सुना है, ये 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 इंटरनल सर्कुलेशन में है न्यूज़ चैनलों के, कि उनको बहुत शिद्दत के साथ कवर किया जाए। इसलिए नहीं कि कोई बहुत महत्वपूर्ण बात है या बहुत बड़ा राज्य है त्रिपुरा, बल्कि इसलिए कि वो इतनी मूर्खतापूर्ण बातें कर रहे हैं, इतनी अज्ञानता भरी बातें कर रहे हैं कि वो मजाक का विषय बन गया है। और मजाक का विषय लोग कहते हैं कि भाई हमारे जो दर्शक हैं टेलीविज़न के, वो दावा कर रहे हैं कि वो तो चाहते हैं मज़ा लेना, खबर में भी मज़ा। और चूँकि खबरों को इन्होंने इंफोटेनमेंट में तब्दील कर दिया है टेलीविज़न चैनलों ने मेन स्ट्रीम के, तो और ये बड़ा ख़तरनाक खेल है टेलीविज़न चैनलों का। तो वो ये कहते हैं कि कपिल शर्मा की कॉमेडी जैसे है वैसे ही हम अगर कोई नेता मजाक में कोई बातें कह रहा है, कोई हास्यास्पद बातें कह रहा है, तो हमारा दर्शक बड़ा मज़ा लेता है। आई मीन, इतनी गैर जवाबदेही, एक तरफ नेता की गैर जवाबदेही और दूसरी तरफ चैनलों की गैर जवाबदेही, ये दोनों का जो डेडली कॉम्बिनेशन इतना ख़तरनाक है कि मैं समझता हूँ कि सूचना, संवाद और जनसंचार के क्षेत्र में ये आपराधिक काम है जो हो रहा है, जो जो मैंने सुनी है बात। तो ये इसका स्रोत कहाँ है? इसका स्रोत है कि हमारे राजनेता, जैसा आप आपके सवाल में है, कि वो जानबूझकर कई बार और कई बार मूर्खता मूर्खता में इस तरह की बातें कर रहे हैं। अब जैसे ये कहना कि इंटरनेट जो है महाभारत के ज़माने में था, अब ये कहना बहुत सारे पार्टी के नेताओं का जो सत्तारूढ़ दल है देश का कि विमान तो हमारे यहाँ बहुत पहले से था, वो तो यूरोप यूरोप के लोगों को बेवजह क्रेडिट देती है दुनिया कि ये विमानों का आविष्कार वहाँ हुआ था, हमारे यहाँ तो पुष्पक विमान था, हमारे यहाँ तो ये था। आई मीन इस तरह की जो बातें हैं, देखिए अज्ञानता का एक ऐसा आनंदलोक बुन बुन दिया है इस पार्टी ने कि अब इस अज्ञानता के आनंदलोक का क्या खतरा है, इसको आम आदमी न समझे, लेकिन वो अपना फ़ायदा इससे समझें। फ़ायदा क्या है कि लोगों को इतना बेवकूफ़ समझा जाए, लोगों को इतना अज्ञानी बनाया जाए। जैसे पहले गांव में, कस्बों में क्या होता था, ओझा सोखा होते थे, जो कोई बीमारी में भी कहते थे कि आपको भूत आ गया है, आपको प्रेत आ गया है, तो डॉक्टर के यहाँ आपको नहीं जाना है, हम ठीक कर लेंगे। वही हाल है कि लोगों को पूरे समाज में इस तरह अज्ञानता फैला दो, इस तरह हास्यास्पद स्थिति पैदा कर दो कि लोग सीरियसनेस जो अपनी समस्याओं की है, गंभीरता, उसको भुला दें थोड़ी देर के लिए और हमें देखें। जैसे क्रिकेट को देखना, लोग चाहते हैं कि टेलीविज़न चैनलों पर क्रिकेट अबाध गति से चलता रहे। ये क्यों है? क्योंकि लोगों को लगता है कि लोगों की असल जो समस्याएं हैं उनसे ध्यान हटाने के लिए कभी किसी का सहारा लो, कभी किसी का सहारा लो। I am not against cricket, लेकिन टेलीविज़न चैनलों पर, न्यूज़ चैनलों पर भी क्रिकेट इतना लगातार क्यों होता रहता है? इसके पीछे भी कहानी है। सेलिब्रिटीज़ को लेकर इतनी सारे शोज़ क्यों होते हैं? तो उसी तरह से मुझे लगता है राजनीति में एक नया ट्रेंड है कि लोगों को शिक्षा से, रोज़गार से, हेल्थ केयर से, उनकी अपनी जो समस्याएं हैं उनसे, अब किसको इस बात की फ़िक्र है कि प्रेस फ्रीडम में हम एक सौ अड़तीसवें नंबर पर आ गए हैं इस बार। किसको फ्रीडम है कि जो असमानता अपने समाज में है उसका जो इंटरनेशनल ग्राफ है उसमें हम एक सौ पैंतीसवें नंबर पर आ गए हैं। किसको फ़िक्र है कि हंगर इंडेक्स में हमारी स्थिति क्या है? आप, आप कल्पना कीजिए कि इस देश में कितने लोग कुपोषण से मर रहे हैं, कितने लोग तरह-तरह की ऐसी बीमारियों से मर रहे हैं जिनका समाधान, जिनकी दवा दारू बहुत आसानी से हो सकती थी। तो मुझे लगता है कि एक योजना इसके पीछे है, अज्ञानता, मूर्खता का ये प्रचंड प्रदर्शन जो है इसके पीछे भी एक राजनीति है।
आपने अज्ञानता के आनंद लोक की बात करी, तो क्या हम इसे 2019 से जोड़ सकते हैं? क्योंकि मोदी जी ने बहुत ही चुनौतीपूर्ण तरह से बोला था कि मैं 2019 से पहले अपना अपनी सरकार का और अपना रिपोर्ट कार्ड पेश करूँगा। लेकिन पिछले चार साल में जो हो रहा है, जो हुआ है, चाहे अनएम्प्लॉयमेंट हो, चाहे जैसे कि आपने वेल्थ जो गैप बढ़ रहा है उसकी बात हो, या घोटाले हों, जितने भी बैंकों का पैसा लेके लोग देश से पलायन कर रहे हैं, उन सबको देख लें तो उस रिपोर्ट कार्ड में दरअसल कुछ बहुत अच्छा नहीं होगा। तो आपको लगता है कि ये आनंदलोक जो अज्ञानता का आनंदलोक जो बन रहा है, उसको कहीं ना कहीं इन सब मुद्दों को से भटकाने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है?
बिल्कुल यही यही योजना है, क्योंकि इनके पास और कुछ है नहीं करने को। इन्होंने इतने सारे वादे किए थे, कोई वादा पूरा नहीं किया, बल्कि हालात और स्थिति, स्थितियाँ और ख़राब हुई हैं। अब पहले ये कहते थे अच्छे दिन आएंगे, अब तो आम लोग कहते हैं यार वो बुरे दिन बहुत अच्छे थे, जो पहले जिनको ये बुरा दिन कहते थे वो तो इससे बेहतर थे। तो मैं ये कह रहा हूँ कि वो हालात भी अच्छे नहीं थे, हम तो वाकई बेहतर समाज चाहते थे, बेहतर लोग चाहते थे, इसीलिए वोट किया था मोदी जी को, क्योंकि उनकी बातों में लोग यकीन कर लिया था उस दौर में। लेकिन ये यकीन इस कदर टूटा है इतने कम वर्षों में, तीन चार साल में ही, कि इसकी कल्पना नहीं की जा सकती। अब कोई इनका चीफ मिनिस्टर कहता है कि हम, हमारी जो सड़क है वाशिंगटन से अच्छी है, कोई इनका चीफ मिनिस्टर कहता है कि गूगल का ज्ञान तो हमारे लोगों को बहुत पहले से था, गूगल कोई नई चीज़ नहीं है, कोई कुछ कहता है। इतनी अजीब, अच्छा हर चीफ मिनिस्टर, स्पीकर, अच्छा इन लोगों को ये अंदाज नहीं है कि जो कुछ आप बोल रहे हैं, आप एक स्वयंसेवक होते RSS के तो बात समझी जा सकती थी, लेकिन आप कॉन्स्टिट्यूशन की शपथ लिए हैं और कॉन्स्टिट्यूशन में साइंटिफिक टेम्पर की बात है। कॉन्स्टिट्यूशन में क्या बात है कि कैसे आप लोगों को, अपने समाज को बेहतर बनाएंगे। आप कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में कुछ नहीं जानते, आपको साइंटिफिक टेम्पर से मतलब नहीं है, आपको इस बात से मतलब नहीं है कि भारत को तरक्की के किस रास्ते पर ले जाना है। मुझे ऐसा लगता है कि RSS का जो एजेंडा रहा है आज़ादी की लड़ाई से पहले और आज़ादी की लड़ाई के बाद, जब हम फ्रीडम हासिल किए, देखिए दो तरह की धाराएं बिल्कुल साफ-साफ दिखती हैं अपने देश में। ठीक है, ये दूसरी जो धारा, जो एक धारा है <clears throat> उसमें भी अलग-अलग स्ट्रीम्स हैं, लेकिन आमतौर पे जो सेकुलर डेमोक्रेटिक पार्टीज़ थीं अलग-अलग, वो आज़ादी के बाद सभी अपने अपने ढंग से सोचते थे कि भारत जो प्राचीन काल में था, जो मध्यकाल में था, उससे हमें भारत को आगे ले जाना है। सिर्फ एक धारा रही है आज़ादी से पहले की, जिसका आज़ादी की लड़ाई में कोई हिस्सा नहीं है, वो RSS और जनसंघ की, जो आज BJP है, जो ये कह रही थी कि हमें अब आज़ादी अगर मिली है भारत को तो हमें प्राचीन काल में भारत को ले जाना है। हमें अभी ये RSS का ये जो चीफ हैं मोहन भागवत, ये महज संयोग नहीं है, उन्होंने दो दिन पहले बयान दिया कि हमें शिक्षा पद्धति बदलनी चाहिए और गुरुकुल प्रणाली लागू करनी चाहिए। ये RSS चीफ का बयान है, जो इस देश में संघ परिवार के सबसे बड़े नेता हैं, और वो कह रहे हैं कि हमें गुरुकुल प्रणाली जानी चाहिए। जाहिर है जेएनयू नहीं चाहिए उनको, उनको इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी नहीं चाहिए, उनको Tata institute of social sciences नहीं चाहिए, उनको गुरुकुल चाहिए। तो गुरुकुल में तो एकलव्य क्या अंगूठा काटा जाएगा, गुरुकुल में तो दलित आदिवासी नहीं जाना चाहिए, गुरुकुल में स्त्रियों को नहीं पढ़ा पढ़ना चाहिए, गुरुकुल में माइनॉरिटीज़ तो कोई सवाल ही नहीं उठता। तो ये वो, अब सवाल इस बात का है कि इस देश की आम जनता जिसको ये अज्ञान अज्ञान अज्ञानता के आनंद लोक में ढकेले रखना चाहते हैं, वो कब इन चीज़ों को समझेगी? और जब पूरी तरह समझेगी तो मैं समझता हूँ बहुत देर हो जाएगी। यही कारण है कि मैं बार बार कहता हूँ कि इस देश के राजनीतिक दलों को, सामाजिक संगठनों को, जितने लोग हैं, क्योंकि मीडिया इस बात को सामने नहीं ला रहा है बड़े पैमाने पर जिस तरह से लाना चाहिए, तो ये काम उनका है कि शिद्दत के साथ लोगों तक अपनी बात को पहुंचाएं, क्योंकि इस देश के साथ बहुत खतरनाक खेल खेला जा रहा है।
आपने जनता की बात करी, आम जनता की, तो उसी से एक चीज़ हम ये देख सकते हैं कि एक बुद्धिजीवी वर्ग है, उसमें तो BJP RSS के लोगों का थोड़ा सा मजाक, मतलब उनके खिलाफ बातें जाहिर सी हो रही हैं, लेकिन उनका मजाक भी बन रहा है। लेकिन आम जनता तक ये जो सारी बातें हैं वो अपने सही रूप में नहीं जा रही हैं, क्योंकि हाँ, क्योंकि BJP लगातार चुनाव जीतती चली जा रही है।
और यही कर जी हाँ।
तो आपको क्या लगता है कि हमारे देश का भविष्य सच में आ, कैसे होने वाला है? क्योंकि जनता दरअसल नहीं समझ रही है या राजनीतिक दल समझा नहीं पा रहे हैं।
देखिए, चुनाव जहाँ तक जीतने का प्रश्न है, अगर आप देखिए जहाँ जहाँ अपोजिशन जो था, विपक्ष जो था, वो कंसिस्टेंट था, लगातार काम कर रहा था, वहाँ वहाँ परिवर्तन आ, ये नहीं करा सके या या कई जगह इनसे आ, इनकी इनकी नहीं चली। अब उदाहरण देखिए दिल्ली में ही, अब उदाहरण देख लीजिए पंजाब में, उदाहरण देख लीजिए बिहार में। आई मीन कमोबेश अगर देखा जाए तो इन राज्यों में इन, इन इनकी नहीं चली। इसके बावजूद कि इन्होंने बहुत पैसे खर्च किए थे, बहुत कोशिशें की थी, लेकिन कामयाबी नहीं मिली। अब जो कुछ राज्यों में इन्होंने हासिल किया है, वहाँ पर कांग्रेस मुख्य पार्टी रही है। कांग्रेस को इन्होंने एक तरह से रिप्लेस किया है बहुत जगहों पर, बहुत सारे राज्यों में। जो एक नया राज्य है जहाँ कांग्रेस नहीं थी, त्रिपुरा है, जहाँ इन्होंने रिप्लेस किया। तो ये बार बार कहते थे कि मानिक नहीं चाहिए हमें, हीरा चाहिए, तो हीरा मिल गया है उनको। विप, क्या क्या नाम है उनका, Biplab, <clears throat> I mean I mean Biplab Deb के रूप में हीरा त्रिपुरा को दे दिया इन्होंने।
Biplab
और हालत इतनी ख़राब है कि त्रिपुरा को कहाँ ये ले जाएंगे, जिस त्रिपुरा को मानिक सरकार ने उग्रवाद से लेकर के और मिलिटेंसी और तमाम तरह की जो आ, आ, उस समय कन्फ्लिक्ट जोन बना हुआ था एक तरह से त्रिपुरा उन आ, आ, लेफ्ट के जाने से पहले अगर आप देखिए, उसको लेफ्ट के जितने चीफ मिनिस्टर वहाँ रहे उन्होंने एथनिक ग्रुप्स के झगड़ों को दूर किया। मानिक सरकार साहब ने जब उनकी सरकार आई, उनकी जब गवर्नमेंट आई, तो उन्होंने एक स्मूथ एडमिनिस्ट्रेशन, एक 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 कामयाब एक एक माहौल वहाँ पर बनाया जो पहले से चली आ रही सरकारों का भी उसमें हिस्सेदारी थी, जो और चीफ मिनिस्टर थे लेफ़्ट फ्रंट के। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो जो पटरी पर लाई गई त्रिपुरा की स्थितियाँ हैं, उनको फिर से ये डिरेल करने पर आमादा हैं और इनके जो बयानात हैं और इनके जो मन, मंशा है, इनके जो मकसद हैं, वो बहुत ही ख़तरनाक हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि कई जगह यह भी आरोप है कि ये मैनेज करते रहे हैं चुनाव को, और जाहिर है बहुत सारे अब नए खुलासे हो रहे हैं कि कैसे बड़ी बड़ी इंटरनेशनल एजेंसीज़ के ज़रिए चुनाव को एक ख़ास प्रबंधकीय कौशल के ज़रिए लोगों तक, लोगों के दिमाग को बदला जा रहा है, भ्रम फैलाया जा रहा है। बहुत सारे ईवीएम्स पर भी सवाल हैं, मेरे पास कोई बहुत प्रामाणिक डेटा नहीं है तो मैं इस पर नहीं बात करूंगा, लेकिन लोगों के दिमागों में बहुत सारे शक और शुबे तो हैं। तो ऐसी स्थितियों में मैं समझता हूं कि एक बड़े जन आंदोलन, बड़े स्तर पर जन गोलबंदी और लोगों के बीच जाने की ज़रूरत है लोकतांत्रिक और सेकुलर फोर्सेस को। इसका और कोई विकल्प नहीं है। आप अगर समझें कि केवल मीडिया के ज़रिए या कुछ बोल देने से चीज़ें बदल जाएंगी तो यह असंभव है। जब तक जो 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 विकल्प के लिए तैयार शक्तियां हैं, जब तक वो वाकई जनता के बीच में नहीं जाती, क्योंकि RSS में ये तमाम अज्ञानता की बात हम कर रहे हैं, तमाम उनकी मूर्खताओं की बात कर रहे हैं, उनके देश विरोधी और समाज विरोधी चरित्र की बात कर रहे हैं, लेकिन उनके अंदर एक बड़ी खासियत है कि वो लगातार फैले हुए हैं, कहीं धर्म के नाम पर, कहीं जाति के नाम पर, कहीं मंदिर के नाम पर। आप देखिए कीर्तन मंडलियों के नाम पर, गौशालाओं के नाम पर, जितनी खुराफात करने वाली संस्थाएं हैं उनमें लगातार उनके लोग काम कर रहे हैं। कई जगह अच्छी जो संस्थाएं हैं उनमें उनके काम कर रहे हैं। अब जैसे मंदिर, मंदिर हमारे समाज में आस्था का एक बड़ा केंद्र है, खासकर हिंदुओं में, तो वहाँ पे भी अपने लोगों को बैठा रखा है इन लोगों ने बड़े पैमाने पर। तो मेरा ये कहना है कि जब तक लोग जो है उनके साथ सीधा संवाद नहीं होगा सकारात्मक शक्तियों का, तब तक हम बड़ी कामयाबी हासिल नहीं कर सकेंगे, क्योंकि इन्होंने पिछले कई सालों में बहुत मेहनत की है और उतनी मेहनत शायद दूसरे तरफ से नहीं हुई है। ये परिणाम है कि अज्ञानियों के एक बड़े गिरोह को लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया है और जो समझदार लोग हैं, जो वाकई समाज को बदलना चाहते हैं या बेहतर दिशा देना चाहते हैं, उनके प्रति इस तरह की बेरुखी नज़र आई है। तो ये इस कमी को, इस असंतुलन को आपको एड्रेस करना होगा।
चलिए हम इसी बिंदु पर अपनी आज की चर्चा ख़त्म करते हैं। हम हमारे साथ अपने विचार साझा करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया।
NewsClick देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।